और एनडीए में सीटों की बंटवारे में लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के खाते में आई पाँच सीट को लेकर पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने खुशी ज़ाहिर की है। वहीं चिराग के चाचा पशुपति पारस की पार्टी राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी का पत्ता कट गया है। बीजेपी ने पाँच दलों के गठबंधन की घोषणा कर दी है और ऐसे में पारस पार्टी और परिवार के सवाल पर चिराग पासवान ने कहा कि वो बड़े लोग हैं और फैसला उन्हें ही लेना है। चिराग पासवान ने कहा कि मेरे पिता के निधन के बाद चाचा पारस को ही परिवार और पार्टी को संभालना था। गठबंधन से जुड़ी सभी बातें भी उन्हीं को करनी थी और इसके पहले कभी ऐसी स्थिति आई ही नहीं। लेकिन पिता के जाने के बाद परिवार में पार्टी को अलग करने की कोशिश की गई और तब भी फैसला उन्हीं का था, आज भी फैसला उन्हीं का है। पारस के हाजीपुर से चुनाव लड़ने के ऐलान के सवाल पर चिराग ने कहा कि जो मरते दम तक पीएम मोदी के साथ रहने की बात करते थे, वो पीएम मोदी के लक्ष्य के आगे रोड़ा बनेंगे, ये हमें नहीं पता और ये फैसला भी उन्हीं को लेना है। वहीं चाचा भतीजे के बीच समझौते की गुंजाइश के सवाल पर एक बार फिर चिराग ने कहा है कि ये फैसला भी बड़ों को ही लेना है।
बात करते हैं लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान से। चिराग जी, आज एनडीए के भीतर बिहार में सीटों का बंटवारा हो गया, सब कुछ फाइनल है, आपकी पार्टी के खाते में पांच सीटें मिली हैं। दूसरी तरफ चाचा पशुपति पारस की जो पार्टी थी, दूसरा धड़ा, उसको जीरो। कैसे देख रहे हैं इस पूरे डील को, कैसे हुआ है?
भाई मुझे नहीं पता, क्योंकि इस डील में मेरी चिंता सिर्फ मेरी सीटों को लेकर थी और जितनी भी हम लोग की चर्चाएँ चल रही थी, आ, मेरा ध्यान मेरी पार्टी पर था, मेरा ध्यान गठबंधन में हम लोगों की भूमिका पर था। मैं ईमानदारी से बोलूं, गठबंधन में ये चर्चा तक मेरे सामने या मैंने नहीं की कि किस दल को कितनी सीटें मिल रही हैं, नहीं मिल रही हैं। एक सहयोगी होने के नाते मुझे शोभा भी नहीं देता। बट हाँ, इतना मैं ज़रूर हमारे प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय जेपी नड्डा जी का, हमारे केंद्रीय गृह मंत्री आदरणीय अमित शाह जी का और साथ ही में हमारे गठबंधन के तमाम घटक दलों के नेताओं का, उपेंद्र कुशवाहा जी हों, आदरणीय मांझी जी हों, तमाम दलों के नेताओं का मैं विशेष तौर पर मैं धन्यवाद करूंगा हमारे मुख्यमंत्री आदरणीय नीतीश कुमार जी का कि तमाम चीज़ों को एक तरफ रखते हुए गठबंधन ने सिर्फ गठबंधन की मजबूती को प्राथमिकता देते हुए उस दिशा में फैसले लिए।
चाचा पशुपति पारस के बगैर आप लोग चुनाव मैदान में जा रहे हैं, आप उनसे अपील करेंगे कि समर्थन करें, एनडीए के भीतर ही रहें, कोई परिवार में एकजुटता की फिर भी अभी भी गुंजाइश है?
देखिए, मैंने बार बार कहा है कि बड़े वो हैं, फैसला उनको लेना है। उन्हीं को ही मेरे पिता के जाने के बाद पिता की भूमिका में रहकर परिवार को भी समझोना था, पार्टी को भी समझोना था। गठबंधन से जुड़ी हुई तमाम कठिनाइयां, तमाम चर्चा वार्ता उन्हीं को ही करनी थी। आज अकेले जिस तरीके से मैंने ये नेगोशिएशंस, अगर इसको कहा जाए तो जो मैंने किए हैं, इससे पहले कभी ऐसा, ऐसी परिस्थिति ना मेरे साथ ना मेरे पिता के साथ आई, उनके साथ भी हमेशा वो रहे, उन्होंने ही किया। पर आज जिस तरीके से परिवार में पार्टी को अलग करने का पूरा प्रयास किया गया, ऐसे में ये फैसला तब भी उन्हीं का था, आज भी ये फैसला उन्हीं का ही होगा।
एक महत्वपूर्ण सवाल, उन्होंने ऐलान कर दिया है, बीजेपी के लिस्ट का इंतजार कर रहे थे, आज लगभग फाइनल हो गया है, बिल्कुल क्लियर है साफ तौर पर कि इस एनडीए के हिस्सा वो नहीं है। ऐसे में उन्होंने ऐलान किया है कि हाजीपुर से हम चुनाव मैदान में होंगे, तो हाजीपुर में चिराग पासवान बनाम पशुपति पारस, ये लड़ाई देखने को मिलेगी 2024 में।
भाई मुझे नहीं पता ये लड़ाई देखने को मिलेगी कि नहीं मिलेगी, बट हाँ, जो मरते दम तक एनडीए के साथ रहने की बातें करते थे, ऐसे में वो प्रधानमंत्री जी के लक्ष्य के आगे ही रोड़ा बनेंगे, मुझे नहीं पता। ये फैसला उन्हीं को ही लेना है। हमेशा उन्होंने एक समर्पण दिखाया था, ऐसे में आज उन्हीं का वो लक्ष्य बिहार की 40 की 40 सीटों में से सीटों को हरवाना या 400 के लक्ष्य में किसी भी तरीके का रोड़ा बनना, क्या वो ऐसा फैसला लेंगे? प्रधानमंत्री जी के लक्ष्य को क्या वो नुकसान पहुंचाने का कार्य करेंगे? ये फैसला उन्हीं को लेना।
आखिर में सवाल, परिवार और पार्टी एक हो सकती है, गुंजाइश है?
पुनः दोहराऊंगा, ये फैसला बड़ों को लेना।
आप स्वागत करेंगे अगर वो फैसला लेते हैं तो?
वो पहले फैसला लें भाई, उसके बाद। ये फैसला मेरे अकेले का नहीं हो सकता भाई, मेरे साथ मेरा पूरा परिवार है, मेरी बहनें हैं, मेरी माँ है, मेरी बड़ी माँ है, मेरे आ, मेरे जीजा जी हैं, मेरी फुआ हैं, उनकी अपनी बहन, सगी बहन, मेरे फूफा जी हैं, तमाम भाई बहन हैं। ये सिर्फ एक राजनीतिक विषय नहीं है ना भाई, और इसीलिए मैं कई बार बहुत असहज होता हूँ सार्वजनिक मंच पे इसकी चर्चा करने के लिए, क्योंकि मेरे लिए ये सिर्फ एक राजनीतिक विषय नहीं है, मेरे लिए पारिवारिक विषय भी है। इसीलिए परिवार के बड़े वो हैं, फैसला भी उन्हीं को ही लेना है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे एलजेपी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान, जिनका कहना है कि पशुपति पारस को जो चाचा है उन्हें फैसला लेना है आने वाले दिनों में। एक होने की जब बात हमने पूछी थी उस पर चिराग पासवान ने ऐसा कहा। देखना है आने वाले दिनों में किस तरह की लड़ाई होती है, लेकिन जो संकेत मिल रहे हैं वैसा लग रहा है कि हाजीपुर में इस बार चाचा बनाम भतीजा की लड़ाई देखने को मिल सकती है। कैमरामैन जगदीश गौतम के साथ अमितेश सिंह, News18 दिल्ली।